Hello friends, welcome to Mantra video Vidya series. मेरा नाम है रामा। इस ट्यूटोरियल में हम आपको बताएंगे सिंक लॉक आइकन के बारे में। टाइमलाइन हेडर एरिया में आपको एक आइकन दिखता है, ये जो आपको यहाँ पर ये है sync lock icon. Sync lock icon basically क्या करता है, जब आप वीडियो एडिट करते समय रिपल डिलीट, इंसर्ट या रिपल ट्रिम ऑपरेशंस को अंजाम देते हैं, उस समय आप ये डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा ट्रैक इस ऑपरेशन से इफेक्ट होगा या नहीं होगा। इसका मतलब ये होता है कि टाइमलाइन पर मौजूद किसी भी क्लिप को या वो ट्रैक जो ट्रैक आप यहाँ पर सिंक आउट, सिंक लॉक से रखना चाहते हैं या सिंक लॉक से हटाना चाहते हैं, तो उसको आप डिसेबल कर सकते हैं। इस पर क्लिक करके इसको डिसेबल किया जा सकता है या एनेबल किया जा सकता है। सामान्य तौर पर एनेबल रहता है, बाकी इसको हम डिसेबल ही करते हैं। सिंगल ट्रैक पे जा करके, वन बाय वन ट्रैक पे जा करके इसको एनेबल एंड डिसेबल किया जा सकता है। एक साथ एनेबल एंड डिसेबल करना है तो शिफ्ट की दबाइए और वीडियो ट्रैक्स के सामने क्लिक करेंगे तो वीडियो ट्रैक डिसेबल या एनेबल हो जाएंगे और ऑडियो ट्रैक पर करेंगे तो ऑडियो ट्रैक भी डिसेबल या एनेबल हो जाएंगे। अब ये कैसे काम करते हैं इसके बारे में हम आपको बताते हैं। होता क्या है, जब ये सिंक लॉक आइकन ऑन रहता है तो उस समय जैसे यहां पर हम कोई रिपल डिलीट करते हैं। रिपल डिलीट मीन्स ये होता है, यहां पे हम रिपल डिलीट करते हैं, राइट क्लिक। तो अब आप देखेंगे तो सारी की सारी क्लिप आगे की ओर मूव हो जाती हैं। कंट्रोल जेड करते हैं, फिर से आप इसको लेते हैं, सीक्वेंस में जाएं या एडिट में जाएं, यहां पर होता है रिपल डिलीट, जिसका शॉर्टकट कमांड होता है शिफ्ट डिलीट। इस पर क्लिक करेंगे तो अब आप देखें, सेलेक्ट करेंगे और शिफ्ट डिलीट करेंगे, आपका देखिए आगे की सारी क्लिप आगे की ओर मूव हो जाती हैं। लेकिन यदि हम चाहते हैं कि कोई ट्रैक इसके साथ मूव ना हो तो हम क्या करते हैं, ऑडियो ट्रैक के इसको हम यहीं पर डिसेबल कर देते हैं। तो उस समय इसके बाद हम अंडू करेंगे, इसको डिसेबल करेंगे और इसको सेलेक्ट करेंगे, फिर आप रिपल डिलीट करेंगे तो अब आप देखेंगे control Z and ripple delete, select करके रिपल डिलीट करेंगे तो आप देखिए आपका उस ट्रैक पे मौजूद कोई भी क्लिप आपकी मूव नहीं हो रही है, बाकी ट्रैक मूव हो जाते हैं। तो इसको सिंक लॉक आइकन को भी ध्यानपूर्वक लॉक या अनलॉक करना चाहिए। यदि आपने पीछे कोई चेंजेस करना है या आपने किसी कोई क्लिप बीच से डिलीट कर दी है और रिपल डिलीट किया है तो आपकी बाकी ट्रैक्स तो आगे की ओर मूव कर जाएंगे, लेकिन वो ट्रैक जिसको आपने सिंक लॉक से ऑफ कर रखा है तो वो ट्रैक की क्लिप्स आगे की ओर उस रिपल डिलीट के साथ मूव नहीं होंगी। इसी प्रकार से जब कोई क्लिप आप इंसर्ट मोड में लेके आते हैं, जैसे यहां पर हम इस क्लिप को इंसर्ट मोड में लाएंगे इस तरीके से, तो अब आप देखें यहां पर देखिए ये ऐसे देखते जाइए, आपका वो ट्रैक में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है जिस ट्रैक को आपने यहाँ पर सिंक लॉक को डिसेबल कर रखा है। फिर हम इसको यहाँ पर रिपल डिलीट कर देते हैं, शिफ्ट डिलीट, फिर यहीं भी आ गए। अब हम यहाँ पर इसको ऑन करने के बाद फिर इंसर्ट करते हैं तो अब आप देखिए आपके सारे ट्रैक आगे की ओर मूव हो रहे हैं। इसका मतलब ये है यदि आप रिपल डिलीट या इंसर्ट क्लिप करते हैं उस समय यदि आप कोई ट्रैक को इफेक्ट करना चाहते हैं या करना नहीं चाहते हैं तो उस स्थिति में आप सिंक लॉक आइकन को यूटिलाइज कर सकते हैं, तो पर्टिकुलर ट्रैक पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन जनरली इसको ऑफ करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। यदि आप इसको ऑफ करते हैं उसके बाद एडिट करते हैं तो जरा ध्यान से करिएगा, नहीं तो आपका वीडियो सिंक आउट हो जाएगा। और यदि आपने कुछ पहले आगे एडिट किया हुआ है सीक्वेंस में और बीच में इंसर्ट कर रहे हैं और सिंक लॉक बटन को ऑफ किया हुआ है तो सारा का सारा एडिटिंग सिंक आउट हो जाएगी या उनकी पोजीशन चेंज हो जाएगी, तो आपकी एडिटिंग में ज़्यादा इफेक्ट होने की संभावनाएं रहती हैं और आपका किया हुआ कार्य बर्बाद हो सकता है। इसलिए सिंक लॉक का प्रयोग बहुत ही सावधानी के साथ करना चाहिए।
Thank you for watching. तो आप हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए, सीखते रहिए और अगले वीडियो तक रामा की राम राम।